इस यात्रा का मुख्य उद्देश्य पूरे भारतवर्ष को एक सूत्र में उसकी संस्कृति, उसकी विरासत, उसके भौगोलिक परिस्थितियों को दर्शाना है और देश में एक दूसरे को जोड़ना है। ये इस यात्रा का मुख्य उद्देश्य है। लेह में प्रोग्राम 23 तारीख से 27 तारीख के बीच में है। पहला, जो हिंदुस्तान के पूरे यात्री सभी राज्यों के आते हैं उनका स्वागत समारोह होगा। उसके बाद अगले दिन सिंधु मैया की सिंधु नदी के घाट के ऊपर पूजन होगा।
दोस्तों, आप अपनी स्क्रीन पर जो वीडियो देख रहे हैं वह सिंधु दर्शन यात्रा की है। यह यात्रा रेवाड़ी से 19 जून को रवाना हुई थी। जिस तरह हम रेवाड़ी की फ़ोटो आपको दिखा रहे हैं, रेवाड़ी की वीडियो आपको दिखा रहे हैं, इसी तरह हरियाणा के अलग अलग शहरों से, कुरुक्षेत्र से और हरियाणा के अलग अलग शहरों से, देश के अलग अलग शहरों से, अलग अलग गांवों से, अलग अलग भागों से यह यात्रा लेह पहुंचेगी। 22 जून को लेह पहुंचेगी। आज 22 जून हो चुकी है, हम आपको लेट ये दिखा रहे हैं। हम उस दिन की आपको ये वीडियो दिखा रहे हैं जिस दिन यहाँ से रेवाड़ी से ये यात्रा रवाना हुई थी। अब 22 जून को लेह पहुँच चुके हैं ये यात्री। 23 जून से 27 जून तक लेह में कार्यक्रम होंगे। आप ये कह सकते हैं कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के इंद्रेश कुमार के नेतृत्व में यह आयोजन लंबे समय से चला आ रहा है। आज हम आपको एनजेपी के मंच पर इस यात्रा के उद्देश्य, इस यात्रा में शामिल हुए यात्रियों के संस्मरण आपको सुनवा रहे हैं। आपको इन लोगों की बातें सुनकर इस यात्रा के उद्देश्य भी पता चलेंगे और इनकी मनोभावना भी आपको पता चलेगी। आगे मैं इन यात्रियों से आपको मेरी जो बातचीत हुई है वो आपको सुनवाने जा रहा हूँ। धन्यवाद। दोस्तों, ये सिंधु दर्शन यात्रा है, दूसरा चरण है रेवाड़ी से, दूसरी बार ये यात्रा जा रही है। रेवाड़ी शहर के गणमान्य लोग इस यात्रा में शामिल होने जा रहे हैं। यात्रा कब से शुरू हुई, क्यों शुरू हुई, क्या उद्देश्य है, इस बारे में हमारे साथ मौजूद है। क्या नाम आपका?
सत्य, मेरा नाम सत्य प्रकाश गौतम है और मैं 28वीं सिंधु दर्शन यात्रा में अपने लक्ष्मी नारायण जी और हम जो है इस यात्रा का नेतृत्व कर रहे हैं। और ये यात्रा 28वीं यात्रा हमारी कुरुक्षेत्र से प्रारंभ होकर जम्मू में 30 जून को संपन्न होगी। इसके बीच ये यात्रा आज रात कुरुक्षेत्र
इस यात्रा का उद्देश्य भी बताएंगे, कब रवाना हो रही है और कहाँ कहाँ पड़ाव है।
इस यात्रा का मुख्य उद्देश्य पूरे भारतवर्ष को एक सूत्र में उसकी संस्कृति, उसकी विरासत, उसके भौगोलिक परिस्थितियों को दर्शाना है और देश में एक दूसरे को जोड़ना है। ये इस यात्रा का मुख्य उद्देश्य है। पूरा भारतवर्ष ए, एक भारत, अखंड भारत, श्रेष्ठ भारत का नारा है हमारा। पूरा भारतवर्ष को जोड़ने का है और हर देश की, हर राज्य की संस्कृति जो है वहाँ आपको लेह में देखने को मिलेगी। कल्चरल प्रोग्राम होंगे वहाँ, एक एक बहुत बेहतरीन प्रोग्राम है। हिमाचल की, हाँ सभी, हाँ जी, सभी हिंदुस्तान के हर राज्य से 2000 यात्री लेह लद्दाख पहुंच रहे हैं।
तो अलग अलग राज्यों से लोग आ रहे हैं, वहाँ पहुँचेंगे।
कुछ प्लेन से हवाई मार्ग से जाएंगे, कुछ जम्मू से जाएंगे और ज़्यादातर यात्री कुरुक्षेत्र से जाते हैं। और ये यात्रा आज रात 10 बजे मनाली के लिए कुरुक्षेत्र से रवाना होगी।
तो कितने लोग हरियाणा से हम उम्मीद करें जा रहे हैं?
हरियाणा से 25 लोग रेवाड़ी से जा रहे हैं, बाकी हवाई यात्रा से जा रहे हैं, करीबन 40 की संख्या हो जाएगी।
तो वहाँ लेह में जो प्रोग्राम है, लेह में है या लद्दाख में?
लेह में।
लेह में जो प्रोग्राम वो कितने तारीख का है?
लेह में प्रोग्राम 23 तारीख से 27 तारीख के बीच में है। पहला जो हिंदुस्तान के पूरे यात्री सभी राज्यों के आते हैं उनका स्वागत समारोह होगा। उसके बाद अगले दिन सिंधु मैया की सिंधु नदी के घाट के ऊपर पूजन होगा और अंतिम 27 तारीख को वहां सभी का स्वागत कार्यक्रम होके सभी को जम्मू कश्मीर श्रीनगर के लिए रवाना की जाएगी यात्रा।
इस यात्रा का जो आयोजन कर रही है जो संस्था है, हम उसका नाम जानना चाहेंगे, उन संगठनों का नाम जानना चाहेंगे।
यह यात्रा सिंधु दर्शन यात्रा समिति माननीय इंद्रेश कुमार जी के नेतृत्व में पिछले 28 वर्षों से लगातार जारी है, जो उनका मिशन एक भारत श्रेष्ठ भारत अखंड भारत का नारा है।
जी, तो ये आपको बहुत बहुत हमारी तरफ से शुभकामनाएं। आप सभी रेवाड़ी से जो जा रहे हैं, आप कुछ नाम बताना चाहो हमको?
रेवाड़ी से लक्ष्मी नारायण जी हैं, नरेश वशिष्ठ जी हैं, अनूप शर्मा जी हैं,
कोई नाम रह जाएगा आप मुश्किल।
राजेश वशिष्ठ हैं, राजेंद्र शर्मा जी हैं, दीपा भारद्वाज BJP की नेत्री हैं, Saroj Bhardwaj ji ex municipal committee chairman, Pradeep Gad ji हैं, सतीश शर्मा जी हैं, नरेश वशिष्ठ जी हैं और इनके साथ इनकी महिलाएं भी जा रही हैं सभी।
धन्यवाद आपका, धन्यवाद।
जो पहली यात्रा गई थी उसके अंदर जो अभी हमारे वर्तमान में संयोजक है श्री सत्यप्रकाश गौतम, उन्हीं के नेतृत्व में ये यात्रा गई थी और उस यात्रा में तकरीबन हम 22 यात्री यहाँ रेवाड़ी से गए थे।
जी, तो लेह में पहले कोई यात्री ऐसा था जो पहले भी गया था और अब गया है, उस बदलाव के बारे में कोई बता सके हमको? आप में से
लेह लेह में से जो यात्रा हमारे अंदर से पहले उन्होंने की थी वो श्री MP GOYAL जी हैं, लक्ष्मी नारायण जी हैं, जो पहले भी यात्रा कर
हम हम जो जानना चाह रहे हैं वो ये है, कश्मीर पहले क्या था 2014 से पहले और 2014 के बाद क्या है, विशेष रूप से 370 हटने के बाद की क्या बदलाव आया जम्मू कश्मीर लद्दाख की स्थिति में और अब क्या है?
नहीं, इस स्थिति के बारे में तो जैसे जब आप यात्रा को करोगे तो आप महसूस करोगे ये यात्रा सामरिक दृष्टि से भारत के प्रतिनिधित्व को दर्शाती है।
जी जी,
भारत ने इस क्षेत्र के अंदर इस यात्रा को इतना सुगम बना दिया है कि उस हाईवे के ऊपर आप अपनी गाड़ी को 140 की स्पीड से दौड़ा सकते हैं।
धन्यवाद। MP GOYAL जी हैं, रेवाड़ी में इनकी पहचान किसी से छुपी नहीं है, इनसे जानते हैं यात्रा का। आप पहली बार जा रहे हैं, दूसरी बार जा रहे हैं?
मैं तो पाँच छः दफ़ा जा चुका हूँ, पाँच छः दफ़ा।
अच्छा, तो आप तो जो शुरुआत जो है ना संस्थापकों में से एक है, तो आप बताइए यात्रा का शुरुआती दौर का जो शुभारंभ रेवाड़ी से हुआ था, उसके बाद में अब लोगों का उत्साह कितना बढ़ पा रहा है या नहीं बढ़ पा रहा है?
बहुत ज़्यादा उत्साह है। ये हिमालय की पहाड़ियों पे बर्फ है, अंदर तो हिमालय की घाटी में तो लोग रहते हैं, तो ऐसा कोई मुश्किल नहीं होता। पांडव भी गए थे तो हिमालय में गए थे, तो स्वर्ग है वहाँ। पानी, अभी बातें हो रही थी, पानी बोतल का मत पीना, पानी झरनों का पीना। झरनों में वहाँ नल लगे हुए हैं, तो आप जाएंगे तो लोग जाते हैं। वाकई में पिछली बार भी हाँ,
प्राकृतिक वातावरण है। तो 19 जून को जा रहे हैं, वापसी कब की होगी?
तीस तारीख को ही वापस जम्मू इनको छोड़ा जाएगा, बस तीस तारीख को जम्मू ट्रेन से ये लोग वापस आएंगे।
धन्यवाद जी, धन्यवाद।